आदेश आदेश सभी को जय शिव गोरख आदेश। दोस्तों, आज मैं raja bharthari जी के नीति शतक में से कुछ बहुत ही सुंदर श्लोक लेके आया हूँ। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको इस प्रकार की वीडियो मिलती रहे। raja bharthari नीति शतक। शायद ये संभव है कि मनुष्य मगरमच्छ के मुख के अंदर दाढ़ों में फंसी मणि को बलपूर्वक निकाल लें, उठती हुई लहरों से व्याप्त समुद्र को तैरकर पार कर लें और क्रोधित सांप को भी सिर पर माला की तरह रख ले, किंतु दुराग्रही मनुष्य को प्रसन्न करना असंभव है। दोस्तों, ये जो मैंने आपको श्लोक का अर्थ बताया, इस तरह के लोग अक्सर जिंदगी में मिलते हैं। मेरा खुद का एक व्यक्तिगत एक्सपीरियंस रहा है कि मुझे भी इस तरह के लोगों से पाला पड़ा है, लेकिन बस परमात्मा पे विश्वास रखो, वो ऊपर वाला सबका साथ देता है। चलते हैं अगले श्लोक की तरफ। जो कोई व्यक्ति अपने अमृतमय मधुर उपदेश वचनों से दुष्ट व्यक्ति को सज्जनों के सन्मार्ग पर ले जाना चाहता है, वह सकोमल कमल नाल के तंतुओं से पागल हाथी को बांधना चाहता है। अति कोमल शीर्ष के फूल के पुष्प के अग्रभाग से अति कठोर हीरे को छेदना चाहता है तथा एक बूंद शहद से खारे समुद्र को मीठा करना चाहता है। मीठे वचनों का प्रयोग कर दुष्ट को सज्जन बनाने में लगे व्यक्ति ऐसे ही उपहास का पात्र होते हैं। तो दोस्तों, ये भी सही है कि जो दुष्ट व्यक्ति है वो दुष्ट ही रहेगा। भले ही आप प्याज के ऊपर गंगा जल का सिंचन करें, गंगा जल से सिंचाई करें, लेकिन प्याज जो अपना प्रभाव है वो नहीं छोड़ता। उसी प्रकार दुष्ट व्यक्ति भी कहीं ना कहीं संगति में आकर थोड़ा बहुत सुधर सकता है, लेकिन जो उनका मूल भाव है वो कभी नहीं सुधर सकता। इसलिए दुष्टों से हमेशा सावधान रहना चाहिए। परमात्मा ने मूर्खों के वश में अत्यंत उपकारी मौन धारण करने की प्रवृत्ति प्रदान की है। चुप रहना उन्हें अपनी मूर्खता छिपाने का सबसे अच्छा बहाना लगता है। विशेषकर विद्वानों की सभा में इससे मूर्खों को बड़ा लाभ होता है। इसीलिए मौन रहना मूर्खों की शोभा है। जब मैं अज्ञानी था तब मतवाले हाथी के समान मद में चूर हो गया था और मैं अब सब कुछ जानता हूँ, ये सोचकर मेरा मन गर्व से भर गया था। किंतु जब विद्वानों की संगत से कुछ थोड़ी बहुत जानकारी होने लगी तब मैं मूर्ख हूँ ये समझकर मेरा वह घमंड उतर गया। अर्थात अल्पज्ञानी व्यक्ति अपने थोड़े से ज्ञान को सब कुछ समझ लेता है और व्यर्थ में ही अहंकारी बन बैठता है। जब विद्वान गणों की संगति से जानने लगता है तब वह स्वयं को अज्ञानी समझने लगता है और अभिमान त्याग देता है। अतः विद्वानों का साथ विशेषकर लाभदायक है। अतः सतह उसका लाभ उठाना ही बुद्धिमानी है। दोस्तों, इस श्लोक का जो भावार्थ आने वाला है आगे क्या, इसको समझने की कोशिश करना। जैसे कीड़ों से भरपूर, लार से भीगी हुई, दुर्गंध भरी, घृणास्पद, मांस से रहित एवं विचित्र रस से युक्त गधे की हड्डी बड़े चाव से चाटता हुआ कुत्ता पास में खड़े देवराज इंद्र को भी देखकर कोई संकोच नहीं करता, क्योंकि नीच प्राणी अपनाई हुई वस्तु की तुच्छता पर ध्यान नहीं देता है। इस प्रकार स्वार्थपरायण प्राणी ना तो किसी से डरता है, ना किसी की परवाह ही करता है। तुच्छता मनुष्य को अति निर्लज बना देती है। तो देखिए, यहाँ पर महाराज भर्तृहरि जी ने कितने गहरी बात लिखी हुई है कि जो तुच्छ व्यक्ति होता है, जो नीच व्यक्ति होता है, उसके आगे चाहे कितना भी महान, कितना भी गुणवान, कितना भी विद्वान आदमी आ जाए, लेकिन वो अपनी तुच्छता को दिखाने के लिए डरता नहीं है। जिस प्रकार ये गंगा स्वर्ग से शिव के मस्तक पर, वहां से ऊंचे हिमालय पर, फिर वहां से पृथ्वी और फिर समुद्र में जा गिरी, उसी प्रकार स्वर्ग से किस तरह गंगा का पृथ्वी पर अवतरण हुआ, उससे सीख लेते हुए मनुष्य को विवेकशीलता से काम लेना चाहिए, वरना वे व्यर्थ ही धक्के खाता फिरेगा, उनका पतन होता चला जाएगा। एक बार आग को पानी से शांत किया जा सकता है, सूर्य की धूप छाते से रोकी जा सकती है, मतवाला हाथी तीखे अंकुश द्वारा वश में किया जा सकता है, गाय एवं गधे डंडे से ठीक किए जा सकते हैं, रोग दवाओं से दूर किया जा सकता है और दवा शास्त्रों में निहित है, परंतु मूर्ख मनुष्य के लिए कोई दवा नहीं है। अतः मूर्ख की मूर्खता का विरोध करना असंभव है। बाकी मूर्खों की संगत से जितना जल्दी हो सकता दूरी बना लेनी चाहिए। शास्त्रों के द्वारा विभूषित शब्दों से सुमधुर वाणी बोलने वाले और प्राप्त की गई शिक्षा के द्वारा शिष्यों को उपदेश देने वाले प्रसिद्ध विद्वान जिस राजा के राज्य में निर्धन होकर रहते हैं, उसमें राजा की मूर्खता साबित होती है। विद्वान तो धन के बिना भी सराहनीय है, पर रत्नों का मूल्य गिरा देने वाला जौहरी निंदनीय है। अतः जो राजा विद्वान का आदर नहीं करता, ये उस राजा की प्रजा और राज्य दोनों का दुर्भाग्य है, क्योंकि ऐसे में फिर राजा और प्रजा को विद्वान के सानिध्य प्राप्त नहीं होता। विद्वान का आदर ना होना दुर्भाग्य है। तो दोस्तों, आजकल के जीवन में तो जो ढोंगी लोग हैं, ढोंगी लोगों को ही ज़्यादा महत्व दिया जाता है। ढोंगी से मतलब मेरा किसी धर्म या किसी चीज़ से नहीं है। ढोंगी का मतलब ये हुआ कि कुछ ऐसे लोग होते हैं कामचोर, जो बिल्कुल झूठ बोलकर अपने आप को वाह वाही लूट ले जाते हैं और मेहनत करने वाले बेचारे ऐसे ही रह जाते हैं। तो इस तरह से चलता रहता है, लेकिन अपने हर चीज़ पर ध्यान देना चाहिए। जो विद्या रूपी धन चोरों को दिखाई नहीं देता और अवर्णनीय अकल्याण परंपरा की पुष्टि करता है, याचकों को दिए जाने पर सदा बढ़ता जाता है तथा जो कभी प्रलय में भी नष्ट नहीं होता, ऐसा विद्या रूपी धन जिसके पास है, उन विद्वानों का सदा सम्मान करना चाहिए। अरे राजाओं, उनके प्रति अभिमान करना छोड़ दो, भला उनकी बराबरी कौन कर सकता है। राजा और विद्वान में बहुत अंतर है। तो यहाँ पे भी राजा भर्तृहरि जी ने बहुत ही ज्ञान की बात कही है। अगर आपके पास किसी भी तरह का ज्ञान है, चाहे वो धार्मिक हो, वैदिक हो, वैज्ञानिक हो या फिर टेक्निकल कुछ भी आपके पास ज्ञान है, उस उस ज्ञान को कोई नहीं चुरा सकता। भले ही आपको दुष्ट लोग धक्के लगवा सकते हैं, आपकी कहीं ना कहीं नौकरी खा सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास टैलेंट है, आपके पास अगर ज्ञान है, तो कोई भी आपको आगे बढ़ने से और कामयाब होने से आपको कोई नहीं रोक सकता, बशर्ते आपका इरादा नेक होना चाहिए अपने काम के प्रति और अपने भविष्य के प्रति। तो चलिए अगले श्लोक की तरफ चलते हैं। हे राजन, तत्व ज्ञान प्राप्त किए विद्वानों का अनादर मत करो। तुच्छ तिनके के समान धन संपदा उनको उसी प्रकार बांध नहीं सकती जिस प्रकार तुच्छ कमलनाल से मदमस्त हाथी नहीं बांधा जा सकता। जैसे विधाता हंस पर अत्यधिक क्रोध होने पर केवल उसके कमलवन में विचरण करने के सुख को नष्ट कर सकता है, परंतु वह उसके दूध का दूध और पानी का पानी को अलग करने वाली विश्वविख्यात कला को नहीं मिटा सकता। उसी प्रकार कोई भी प्राणी किसी स्वाभाविक गुणों को किसी भी प्रकार की हानि नहीं पहुंचा सकता। देखिए दोस्तों, कितनी ही गहरी बात है। मैं पहले भी आपके साथ ये बात कर चुका हूँ कि कोई भी मूर्ख व्यक्ति चाहे आपको नुकसान पहुंचा सकता है, चाहे कोशिश कर सकता है, लेकिन जो आपका मूल गुण है, अगर आपके अंदर मान के चलो किसी ऐसा गुण है, चाहे धार्मिक हो वैदिक हो, उस गुण को कोई भी आपसे चुरा नहीं सकता। जब तक आप हो, आपका गुण आपके पास है, उसका आपको सदुपयोग करना चाहिए। हे मित्र, ना तो स्वर्ण भूषण, न चंद्र के समान उज्ज्वल हार, न स्नान, न चंदन आदि का लेपन, न फूल, न सजे संवारे हुए केश ही मनुष्य को शोभा बढ़ाते हैं, किंतु वे एक वाणी जो प्रयोग की जाती है वही मनुष्य को भली भांति सजाती है, क्योंकि अन्य सब गहने तो समय अनुसार नष्ट हो जाते हैं, परंतु वाणी रूपी आभूषण सदा स्थायी रहता है। यही सबसे श्रेष्ठ मान है। तो दोस्तों, हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारे कर्म, वाणी या किसी भी हमारी क्रिया द्वारा किसी का दिल ना दुखे, और वाणी को हमेशा मीठा ही रखिए। वाणी के साथ साथ अपने मन को भी और अपने जो अंदर की आत्मा है उसको भी शुद्ध रखिए, मीठा रखिए, तभी आपका कल्याण हो सकेगा। हमें दुनिया के सामने अच्छा नहीं बनना है, हमें भगवान के सामने अच्छा बनना है। एक समय ऐसा आएगा, दुनिया भले ही कुछ कहे, लेकिन हमें भगवान की प्राप्ति होगी। ये सत्य है कि विद्या ही मनुष्य का सबसे श्रेष्ठ रूप सौंदर्य है और सबसे सुरक्षित और छिपा हुआ धन है। विद्या भोग विलास देने वाली है तथा यश एवं सुख प्रदान करने वाली है। विद्या गुरुओं की भी गुरु है। परदेश में विद्या ही मित्र है। विद्या सबसे उत्कृष्ट देवता है। राजाओं के मध्य में विद्या ही पूजा जाती है, धन नहीं। इसीलिए विद्या से हीन मनुष्य पशु समान है। मनुष्य के पास यदि क्षमा का कवच है तो शत्रु से क्या डर? यदि अपने ही बंधु बांधव शत्रु हो तो आग से क्या डर? मित्र हो तो दवा से क्या लाभ? दुर्जन हो तो सांपों का क्या काम? हित साधने वाले निर्दोष विद्या है तो धन से क्या काम? लज्जा और मर्यादा है तो गहनों की आवश्यकता नहीं। कविता है तो राज्य से क्या मतलब?
विद्या सर्वश्रेष्ठ धन है, विद्या से बढ़कर इस संसार में कोई दूसरा अमूल्य वस्तु नहीं है, सब इसके वश में रहते हैं। तो दोस्तों ये भी बहुत ही गहरी बात कही है कि देखो, मनुष्य क्षमावान होना चाहिए। अगर मनुष्य क्षमावान है तो उसे शत्रु से कोई डर नहीं है, और अगर उसके अपने खुद का परिवार ही अगर कि उसका दुश्मन है तो फिर उसको आग से क्यों डरना, क्योंकि अपना परिवार ही उसको जला जला कर मार देगा। एक अच्छा मित्र दवा की तरह काम करता है, और अगर कोई दुर्जन, कोई दुष्ट आदमी किसी के समीप है तो फिर हमें सांपों से डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सांप सिर्फ एक बार डसता है, दुर्जन व्यक्ति बार बार हर कदम पर डसने की कोशिश करता है। इसलिए दुर्जन और दुष्ट व्यक्तियों से दूर रहना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए तो इससे आगे का जो नीति शतक है वो जारी रहेगा। आप सबसे मेरी गुजारिश रहेगी, कृपया अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, share करें। जय शिव गोरख आदेश।